अभय, तुम पानी बेकार में क्यों बहा रहे हो?
नानी, मैं हाथ धो रहा हूँ।
हमारी शिक्षिका ने भी कहा था कि पानी अनमोल है, हमें व्यर्थ नहीं बहाना चाहिए। हम्म, उन्होंने सही कहा, नहीं तो जल्दी ही पानी का संकट आ जाएगा।
नानी सही कह रही है, हम सभी को जल बचाना चाहिए। चलो, इन सब बातों से मैं तुम्हें व्याकरण की दो बातें सिखाता हूँ, क्रिया और काल। बहा रहे हो, कहा था, बहाना चाहिए, आ जाएगा। ये सभी शब्द हमें काम के करने या होने के बारे में बता रहे हैं। ये क्रिया शब्द हैं। अतः हम कह सकते हैं, जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चलता है, उन्हें क्रिया कहते हैं। क्रिया शब्दों के कुछ उदाहरण, खाना, पीना, सोना, हंसना, चलना, पढ़ना, गाना, लिखना, उड़ना, तैरना, उगाना आदि। ये भी क्रिया शब्द हैं। है, हैं, था, थी, थे आदि। कुछ काम किए जाते हैं और कुछ काम स्वयं होते रहते हैं, जैसे नदी में पानी बह रहा है, क्रिया स्वयं हो रही है। लड़का फर्श पर पानी बहा रहा है, क्रिया की जा रही है। क्रिया के दो भेद होते हैं, Kriya ke bhed, Sakarmak Kriya, Akarmak kriya. Sakarmak Kriya स साथ धन कर्मक कर्म के, यानी कर्म के साथ जो क्रिया प्रयोग की जाती है वह सकर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे विभा गीत गा रही है, मां खाना पका रही है। दिए गए वाक्यों में गाने की क्रिया गीत कर्म के साथ और पकाने की क्रिया खाना कर्म के साथ हो रही है, इसलिए गा रही है और पका रही है दोनों ही सकर्मक क्रियाएं हैं। सकर्मक क्रिया की पहचान। सकर्मक क्रिया की पहचान के लिए क्रिया के साथ क्या शब्द लगाकर प्रश्न करने पर यदि प्रश्न का कोई उत्तर मिलता है तो प्राप्त उत्तर कर्म होता है और वो क्रिया सकर्मक होती है। जैसे ऊपर के वाक्यों में प्रश्न, विभा क्या गा रही है? उत्तर, गीत, कर्म। प्रश्न, मां क्या पका रही है? उत्तर, खाना, कर्म। इन दोनों वाक्यों में क्रिया के साथ कर्म का प्रयोग हो रहा है, अतः ये सकर्मक क्रियाएं हैं। Akarmak kriya अ बिना धन कर्मक कर्म के, यानी जिस क्रिया के साथ किसी कर्म का प्रयोग नहीं होता वह अकर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे हंस तैर रहे हैं, बच्चा सो रहा है, लड़कियां कूद रही हैं। दिए गए तीनों वाक्यों में क्रियाओं के साथ कोई कर्म नहीं है, इसलिए अकर्मक क्रियाएं हैं। अकर्मक क्रिया की पहचान। अकर्मक क्रिया की पहचान के लिए क्रिया के साथ क्या शब्द लगाकर प्रश्न करने पर यदि कोई उत्तर नहीं मिलता, अर्थात कोई कर्म प्राप्त नहीं होता, तो वह क्रिया अकर्मक होती है। जैसे ऊपर के वाक्यों में प्रश्न, हंस क्या तैर रहे हैं? उत्तर, कोई उत्तर नहीं, कर्म नहीं है।
प्रश्न, बच्चा क्या सो रहा है? उत्तर, कोई उत्तर नहीं, कर्म नहीं है। प्रश्न, लड़कियाँ क्या कूद रही हैं? उत्तर, कोई उत्तर नहीं, कर्म नहीं है। इन वाक्यों में क्रियाओं के साथ कोई कर्म नहीं है, अतः ये अकर्मक।